चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं हम लोगों का ये एक नया सफ़र on Indian polity by Laxmikant. हम लोग इस बुक को इन एंड आउट जो भी प्रीलिम्स के लिए रेलेवेंट है या मेंस के लिए रेलेवेंट है, इस पूरे चीज़ को हम लोग डिस्कस करके ख़त्म करेंगे और इसका एक शेड्यूल भी बनेगा। आप लोग मेरे साथ जुड़े रहें DECODE के इस यूट्यूब चैनल के प्लेटफॉर्म पर। यहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ों के ऊपर भी डिस्कशंस होंगे जो कि करंट अफेयर्स से रिलेटेड होंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये जो करंट अफेयर्स है पॉलिटी के, उसको मैं इसके साथ रिलेट करता रहूँगा as and when we will move into the concepts. इसके साथ ये आप देख पा रहे होंगे, this is the fifth edition. अभी मार्केट में सिक्स्थ एडिशन वाला ही सब लोग पढ़ रहे होंगे, तो उसमें कुछ खास चेंजेस नहीं है apart from the few changes और फ्यू चैप्टर्स जो जम्मू कश्मीर से रिलेटेड कुछ होंगे। तो हम लोग उन स्पेसिफिक चीज़ों का जो इसके अंदर दिया हुआ है उसकी एक स्पेसिफिक लिस्ट बनाएंगे और उसको हम लोग अपने नोट्स से कवर करेंगे। ठीक है, सो नाइन्टी परसेंट या ninety five percent of the book is same. इसको पहले ख़त्म कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं किताब को। Indian Polity by Laxmikant, ये सिविल सर्विसेज के लिए मानी जाती है the most the most important book. इसको रामबाण दवा भी बोलते हैं। यूपीएससी के कई लोग कहते हैं ये एक गुत्थी है जिसको सुलझा लिया तो मोटा मोटी प्रीलिम्स में 25 percent of the paper is done. और अगर इसको और ध्यान से किया तो मेंस का एक एंटायर जी एस टू का जो पेपर आता है वो भी डन। इसमें मैं सिर्फ कहूँगा कि कॉन्सेप्ट्स प्लस सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसके करंट एप्लीकेशंस ये पूछे जाते हैं when it comes to mains. ठीक है, तो ये बुक सफिशिएंट नहीं है when it comes to mains. Prelims के लिए मोर देन सफिशिएंट है और इसीलिए इसके पढ़ने के लिए आपको कोई भी एनसीईआरटीज़ की प्रायर तरीके से पढ़े रखने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग किस तरीके से इसको पढ़ेंगे। Laxmikant जी के बारे में अगर किसी को भी कुछ भी जानना हो तो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं वैसे तो, कि Laxmikant जी जो हैं वो अपना पोस्ट ग्रेजुएशन यानी कि मास्टर्स मास्टर्स जो है उन्होंने पॉलिटिकल साइंस में किया हुआ है उस्मानिया यूनिवर्सिटी से 1989 में। ये एक इंस्टीट्यूट भी चलाते थे Laxmikant IAS अकेडमी हैदराबाद में। इन्होंने इन्होंने और भी किताबें लिखी हैं जैसे governance, objective Indian polity and public administration. हम सबको पता है कि 2011 में और 2013 में यूपीएससी ने अपना सिलेबस और अपने एग्जाम का पैटर्न चेंज करा था, जिसमें दोनों बार the scope of Indian polity has been considerably increased. तो ये एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है जिसकी वजह से हमें पता चलता है कि why Indian polity is so important. ठीक है, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एक ईयर वाइज ब्रेकअप दिया गया है कि कितना कितना मार्क्स यूपीएससी में पूछा जा चुका है। एक इंटरेस्टिंग चीज़ है। अगर आप 1993 से देखना चालू करें और आप कंटिन्यूसली देख सकते हैं 2015 तक सारे के सारे जो हैं आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। चलिए अब हम लोग जो हैं ये क्वेश्चंस या नंबर्स जितने सारे यहाँ पे दिए गए हैं प्रीलिम्स में वो देख लें अगर, तो आप देख सकते हैं कि 2010 से अगर आप कैलकुलेट करें या पिछले पाँच साल का देखें तो कंटिन्यूसली एक ट्रेंड बन जाएगा आपको सामने।
तो वो एक ट्रेंड भी दिखाती है ये एग्जाम, और फिर इस एग्जाम में किस तरीके के स्टेजेस आते हैं वो भी यहाँ पे बताया जाता है। जैसे मैं कह रहा था, देखिए ये governance, constitution, polity, social justice, ये पूरा एस्पेक्ट Laxmikant और करंट अफेयर्स से कंप्लीट किया जा सकता है, जिस G S two paper three, ठीक है। और जिनका जिनका पॉलिटिकल साइंस ऑप्शनल है या जिनका जिनका लॉ ऑप्शनल है, उनके लिए भी ये दोनों पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स के लिए भी Indian polity is very important, very important. यहाँ पे देखते हैं लिस्ट ऑफ कुछ टेबल्स दिए गए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले तो इंपॉर्टेंट है ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जितने सारे हैं भारत में, इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, शेड्यूल्स इंपॉर्टेंट है, ठीक है। First cabinet of free India important है, सवाल आते हैं यहाँ से एमसीक्यू, इंटरिम गवर्नमेंट से सवाल आता है। तो ये कुछ चार्ट्स हैं जो मैं आपको बताना चाह रहा था, ये आपको पता होना चाहिए, ये सवाल पूछे जाते हैं एमसीक्यूज में। यहाँ पे सेवन पे देखिए fundamental rights at a glance, ये रेलेवेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। सिमिलरली फंडामेंटल राइट्स जो कि आपको फॉरेनर्स के लिए, ये भी रेलेवेंट है। Distinction between F R and directive principles, ये रेलेवेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। Comparing parliamentary and presidential system again relevant है एग्जाम के लिए। और ये लगातार कई सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं, जैसे सेंश्योर मोशन और नो कॉन्फिडेंस मोशन ये इंपॉर्टेंट है, एडजॉर्नमेंट एंड प्रोरोगेशन इंपॉर्टेंट है, पब्लिक प्राइवेट बिल इंपॉर्टेंट है। ये सारी चीज़ें ये हर बार कहीं ना कहीं से पूछ लेते हैं। Veto power of the president important है, ठीक है। प्रेसिडेंशियल रूल को लागू करने के लिए क्या इंपॉर्टेंट प्रोविजन है वो बन जाता है इंपॉर्टेंट। ये सारी चीज़ें जो है हम लोगों को अभी करनी है। और यहाँ पे जो इंडेक्स है इनका, उसको एक बार देख लेते हैं, इनका जो चैप्टर है दोस्तों, ये जो चैप्टर है ना, इसको हमें थोड़ा सा ध्यान से समझना पड़ेगा कि ये किस तरीके से बनाया गया है। सबसे पहले ये जो दो चैप्टर्स हैं, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड और making of the Indian constitution, ये दोनों को हमें समझने के लिए Modern History से समझना पड़ेगा। और अगर मैं Modern History की भी बात करूं तो 1600 ऑनवर्ड्स हमें समझना पड़ेगा। नहीं समझेंगे तो ये दोनों चैप्टर नहीं घुसेगा दिमाग में। बात क्लियर है? तो एक कंटिन्यूटी बनती है। अगर इन दोनों चैप्टर को करने के लिए हम लोगों ने 1600 से लेकर के 1947 तक का Modern History पढ़ लिया एक बारी, तो हमारे लिए बहुत बेहतरीन साबित होगा। इसको इंटीग्रेट कर लेंगे हम लोग। इसको इंटीग्रेट करने के लिए हमें जो जो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी वो है chapters like advent of Europeans, उसके बाद expansion of East India Company, उसके बाद socio cultural and economic policies of East India Company, उसके बाद reaction like revolts before and after 1857। और हम थोड़ा और बढ़ें तो लिखेंगे हम लोग lessons from the revolt of 1857 for Indians and also for the East India Company. ठीक है दोस्तों, इसके बाद जो हमें चीज़ देखनी है वो है socio cultural reform movements जो India में होने वाले हैं, और उसी के साथ साथ ग्रोथ ऑफ नेशनलिज्म। ठीक है दोस्तों, और उसके बाद शुरू होगा phases of phases of Indian freedom movement, जिसको हम लोग तीन हिस्सों में बांट सकते हैं। पहला 1885 से लेकर 1905, 1905 से लेकर 1919, और उसके बाद 1919 से 1935। आप इसको चार सेट में करें तो ज़्यादा बेहतर और आसान होगा। और फिर 1935 से लेकर 1947 तक। ठीक है दोस्तों, इसको हम लोग ऐसे चार फेजेस में कर लेंगे। तो जब हम लोग ये चार फेजेस में कर रहे होंगे दोस्तों, तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा कलर चेंज कर देता हूँ समझने के लिए। इस एरिया पे, इस एरिया पे हम लोगों को ये चीज़ पढ़नी पड़ेगी, making of the Indian constitution. ठीक है दोस्तों, और ये जो थ्रू आउट है, जैसे ये सोशियो कल्चरल एक्टिविटीज़ में क्या क्या रिफॉर्म्स होने जरूरी शुरू हो गए, क्या क्या चीज़ हम लोगों ने यहाँ पे सीखा, इन सब चीज़ों का एक इंपैक्ट इस वाले एरिया में है, क्योंकि टाइम फ्रेम जो है वो पैरेलल है। ठीक है, वो पैरेलल है। <coughs> ये लोग 1600 में आए थे और ये थ्रू आउट जो है इसी टाइमलाइन पे मूव कर रहा है। तो ये चीज़ अगर हम लोगों ने दोनों इकट्ठा कर लिए इस तरीके से, तो हम लोग की जो होगी उसको कहेंगे हम लोग होलिस्टिक अंडरस्टैंडिंग। ठीक है दोस्तों, तो before we start historical background and making of the Indian Constitution, let's just quickly go through this story in a very nutshell, जिसको आप लोग आगे कंटिन्यू करेंगे हमारे दूसरे वीडियो पे। तो चलिए बने रहें हमारे साथ और Indian Polity को होलिस्टिक वे में कंप्लीट करते हैं।